नमस्ते दोस्तों कैसे आप लोग आपके बहुत अच्छे होंगे तो आज क्या ये विडियो है फैन वॉक और कंसिल वॉक्स को लेकर यानि कि जब भी आप अपने घर में बाइरिंग के लिए फैन हुक डलवाते हैं और लाइट वॉक्स डलवाते हैं तो आपको कौन सा ये विडियो जिसको एलिडी बॉक्स भी कहते हैं इसमें आप देख सकते हैं शहां पर बहुत सारेlungen हें जहां पर बाइड के लिए पाइप लगा empir जाते हैं और इसमें आपका लायीट लगेगा डाउनलइट जो की द्युक्श की पांच बार्ट साथ बाट और बात करें तो यहां पर देख सकते हैं यह हाथ से दबाने पर ऐसे दबेगा नहीं तो यह क्वाइल्टी को हम बेटर मान सकते हैं वैसे इससे भी अच्छी क्वाइल्टी आती है और आगे बात करता हूं यह है आप देखें फैन हो जो है और मैं इसकी प्राइस के अगर बात कर और यहां पर देख सकते हैं यह है फैन फूक यहां पर फैन के लिए फैन को लटकाने के लिए आप लगाते हैं तो यह है और इसका बेट पर डिपेंड करता है कि इसकी क्वाइलिटी क्या है तो यहां पर इसका बेट आप देखें तो 231 ग्राम का बेट है मैंने इसे बेट कि चालिस उपे, 38 से चालिस उपे का उपलब्द हो जाएगा, कहीं कहीं पर आपको 45 में मिलेगा, और एक फैन हुक है, यह आप देखते हैं, इसको यलो फैन हुक बोलते हैं, यह दोनों ही यलो फैन हुक है, इसका अगर बेट का बात करें हम, तो यह 259 ग्राम है, और यह उससे ज्यादा हैबी क्वाइलटी है, इसमें भी पाइपस के लिए होल इन सब में दिये होते हैं, आप देख सकते हैं, तो इसे भी आप लगा सकते हैं, यह कुछ इस तरीके से च्छत पर लग जाता है, और यहाँ पर पंखे को हैंगिन कर दिया जाता है, अब आते हैं हम, सबसे बेस्ट जो हमारे पास है, उस फैन बॉक्स के उपर, यह है मलोतर कंपनी का, यह जो फैन बॉक्स आप देख रहे हैं, यह मलोतरा, यह सबसे अच्छा ब्रांड माना जाता है, मैं यह नहीं कहुँआ कि इससे कोई अच्छा ब्रांड नहीं हो सकता, लेकिन सबसे ज़्याद और इसका जो प्राइस के अगर मैं बात करूं तो यह लगभग आपको 80 से 85 रुपीज के रेंज में उपलब्द हो जागा ऐसे इसका मार्केट में लगभग 100 रुपी प्राइस है लेकिन हमारे सॉप पे इसी रेंज में उपलब्द होता है क्योंकि हम किस्टमर को कम दाम में कोई भी सामान तो चलिए इसका बेट करके जखते हैं कि इसकी क्वाइलिटी तो आप देखी नहीं साथे साथ मैं अगर बात करूं तो इसका जो इस में है कि जो जल लगता है वो जंग लगने के चांश बहुत कम है क्योंकि यह काफी साइनिंग के साथ में है चलिए बेट म का यह कौईलिटी है और यह मलवत्रा का ही है तो यह काफी है इसमें कोई कंप्लेंड नहीं है और यही आपको लगाना चाहिए अपने घर में अगर आपका वजट है तो और यहां पर देख सकते हैं यह मलवत्रा का पाइप्स रखे हुए हैं जो की एक इंच में और आपका पॉन इंच जिसको थिरिवाई फोर इंच करते हैं उसमें उपलब्ध है यह पाइप्स हमारे पास पाइप्स जो होते हैं वह कितने तरह के होते हैं वह मैं आपको बताता हूं अगर आप शत की ढहलाई में डाल रहे हैं पाइप तो वह आपको एक इंच या पाउन इंच कोई भी डाले लेकिन उसकी जो थिकनेस होती है साइट की एज जो होता है उसका 1.5 और 2 mm आता है तो जो 2 mm है वो छत की ढहलाई में डालना चाहिए और दिवार में जब आप डलवाते हैं तो 1.5 mm का पाइप आप डलवा सकते हैं तो यह वीडियो इसी मारेटर पर था तो आप लोग क्यों अगर कोई क्वेरी हो कि कौन सा बायर लगाना चाहिए वारिंग में या फिर कौन सा पाइप यूज करना चाहिए और निल पाइप कैसे पहचानेंगे या फिर कोई भी क्वेरी जो तो प्लीज आप डेट से रिलेटेड या किसी च बात्रा करके आपको किसी भी चीज के रेट की जनकारी चाहिए मैं यहां से प्रोवाइड करा सकता हूं तो आप मुझे इस्ट्राग्राम पे फॉलो कर सकते हैं विजली घर हरनोध ये हमारा इंस्ट्राग्राम आईडी है आप इस पर हमें फॉलो कर सकते हैं तो चलिए नए वीडियो में तब तक के लिए बाबाय जै हिंद जै वारत बंदे मातर हमुएं।